हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करने वाली हूँ मैं अचारी karela की recipe. इसके लिए मैं karela लिए हैं, आप किसी भी साइज़ के karela ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे चार karela लिए हैं, medium size के लिए हैं। अब मैं क्या करूँगी, इसके आसपास के जो टुकड़े हैं उनको काट लूँगी। आसपास के काटने के बाद इनको गोल शेप में काटना है और थोड़ा पतला सा ही काटना है, ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। इस तरीके से मैं अपने करेलों को अच्छे से काट लूँगी। इसको छीलना भी नहीं है, सिंपल इसको ऐसे इस तरीके से काटना है। देखिए मैंने यहाँ पे अपने सारे जो चार करेले लिए थे उनको इसी तरह से काट लिया। अब मैं आपको बताती हूँ, ये मैंने देखिए ना ज़्यादा मोटा काटा है ना ज़्यादा पतला काटा है, ये बीच के साइज़ के ही हमको काटने हैं। इसको काटने के बाद हम इसको नमक लगा के दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे। अगर आप एक दिन, जैसे अगर आपको सुबह बनाना है तो आप रात को नमक लगा के भी रख सकते हो, और अगर आपको जल्दी है तो आप दो से तीन घंटे के लिए ज़रूर रख दीजिए। इससे क्या होता है, नमक लगाने से ये करेलों का कड़वापन जो है वो पूरा निकल जाता है और ये कड़वे भी नहीं लगते हैं। इस तरीके से मैंने सारा नमक लगाया। नमक अच्छे से लगाना है इसमें, बिल्कुल सही तरीके से कि नमक सारे करेलों पे अलग दिख जाए। उसके बाद क्या करेंगे कि मैंने यहाँ पे नमक लगा के रखा था, तीन से चार घंटे हो गए थे मेरे करेले को नमक लगाए हुए। तो अब उनको अच्छे से पानी से धो लेंगे। हमें तीन से चार बार इसको अच्छे से पानी डाल के अच्छे से धोना है, जिससे कि ये नमक और जो करेलों का कड़वापन है वो निकल जाएगा। इस तरीके से मसल मसल के हमें पानी डालते हुए तीन से चार बार धो लेना है इनको। देखिए मैंने यहाँ पे सारे करेले अच्छे से धो लिए। अब क्या करूँगी, इन करेलों में से जो भी इनका एक्स्ट्रा पानी है उनको इसी तरह से हाथ से निचोड़ते हुए मैं निकाल दूँगी। अच्छे से निकालना है पानी को, बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि फ्राई करेंगे करेले को तो ये नम, पानी रहेगा तो ये हमारे ऊपर तेल में से गिर सकता है। उसी तरह से मैंने यहाँ पे प्याज ली थी, छः से सात medium size की प्याज ली थी। इस तरीके से मुझे इसको लंबा लंबा काट लिया मैंने इन प्याज़ों को। अब इधर मैंने पहले से ही लंबा लंबा काटना है इनको, बिल्कुल भी गोल शेप में नहीं काटना है, इस तरीके से हम लंबा लंबा इनको काट लेंगे। उसके बाद मैंने कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए। इसमें डालूँगी मैं सरसों का तेल। हमें ये करेले सरसों के तेल में ही बनाने हैं, इससे क्या है टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर आपके ऊपर है आप कौन से तेल में इसको बनाना चाहें। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है, इतना तेल लिया कि मेरे करेले अच्छे से फ्राई हो जाएं। तेल को गर्म होने के बाद इसमें मैंने करेले डाल दिए हैं। इनको इस तरीके से चलाते हुए मीडियम गैस पे मुझे अच्छे से फ्राई करना है कि करेले हमारे अच्छे से सुनहरे हो जाएं। इस तरीके से मैं इनको बार बार चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लूँगी और उसके बाद धीमी आंच पे ही करना। इधर मैं अपने मसाला तैयार करूँगी। तो यहाँ पे मैंने जो प्याज लिए थी उनमें अब मैं सारे मसाले ऐड करूँगी।
मैं पहले ही मसाले ऐड कर लूँगी। तो इधर मैंने क्या किया है, एक छोटी चम्मच मैंने सौंफ डाली है। सौंफ अगर आप नहीं खाते हो तो नहीं डालें, वैसे तो सौंफ डालने से टेस्ट अच्छा आता है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है chaat masala. और chaat masala ना हो तो आप अमचूर पाउडर डाल सकते हो। इधर मैंने एक बड़ा चम्मच dhaniya powder डाला है, छोटी चम्मच kasuri methi डाली है। kasuri methi का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। ये आधी चम्मच मैंने यहाँ पे haldi powder डाला है और मिर्ची डाली। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिए। और नमक हमने करेलों में पहले से ही डाल चुके थे, लेकिन फिर भी यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक डाला है। उसके बाद मैंने यहाँ पे garam masala डाला है। इनको मैं सारे मसालों को डालने के बाद अच्छे से हाथ की सहायता से इस तरीके से प्याज के साथ मिक्स कर दूँगी। अच्छे से मिक्स करना है कि सारा जो मसाला है वो सारी प्याज में अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए मेरे सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और इनकी कलियाँ भी अलग अलग हो गई हैं। इधर अब मैंने ले लिया है अचार। अचारी karela karela बनाएँगे तो अचार तो ज़रूरी ही है। तो यह मैंने अचार लिया है, दो से तीन कलियाँ अचार के लिए, साथ में इसका तेल भी ले लिया, थोड़ा सा मसाला, इससे करेलों में अच्छा टेस्ट आता है। अब क्या करेंगे, जो हमारे अचार है उनके इतने छोटे छोटे पीस हम कर लेंगे। इस तरीके से मैंने अचार के अपने सारे पीस कर लिए हैं। घर का अचार हो तो और अच्छी बात है, अगर नहीं हो घर का तो मार्केट का भी आप ले सकते हो, लेकिन आम का ही अचार लेना है। इतने छोटे छोटे पीस करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इस अचार को और इसके तेल और मसाले को हम इस प्याज में अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से हमें इसमें डाल देना है। डालने के बाद हाथों की सहायता से इसको भी अच्छे से मिक्स कर देना है। इससे क्या होता है कि इसमें एक अलग ही टेस्ट आता है जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है। उसके बाद हमने हमारे इधर जब तक हमारा मसाला तैयार हुआ, हमारे करेले भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो हम इसको अब करेलों को अच्छे से अब एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। करेलों को हम अलग कर देंगे इस तेल में से। इस तरीके से मैंने निकाल लिए हैं एक प्लेट में करेले को। सारे करेले मिक्स करने के बाद इसका जो बचा हुआ तेल रहेगा उसको हमें अलग नहीं करना, उसी का तेल में और हम अपने जो मसाला बना हुआ है उसको हम भूनेंगे। तो इधर देखिए मेरा इतना तेल बच चुका था। तो अब इसमें मैं क्या करूँगी, और तेल नहीं डालना है। इसमें जो हमने मसाला तैयार किया था प्याज के साथ, उसको हम इस तरीके से डालते हुए मीडियम गैस पे हमें अच्छे से इस तरीके से चलाते हुए अच्छे से भूनना है। इतना भूनना है कि हमारी प्याज हमें सुनहरी होने तक नहीं भूनना है, पर हमारी प्याज पक जाए इतनी देर तक भूनना है। और ये भूनते भूनते अपने आप ही आपको पता चल जाएगा, क्योंकि इसका कलर है वो अच्छे चेंज हो जाएगा और हमारा मसाला भी इसके साथ ही भुन जाएगा। इस तरीके से देखिए मैं चलाते हुए अच्छे से हमने भून लिया है। आपको दिख रहा होगा मेरा कलर, प्याज का जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है, तो मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी अपने करेले। सिर्फ करेले डालने के बाद इसको सिर्फ हमें ढक के पाँच से दस मिनट तक पकाना है।
मैंने क्या किया है, सारे जो करेले थे उनको अपने मसाले में अच्छे से मिक्स कर देना, इससे कि इसमें करेलों में इनका फ्लेवर, मसाले का फ्लेवर आ जाएगा। इस तरीके से इसे ढकते हुए हमें इसे पाँच से दस मिनट तक पकाना है और इस तरीके से चलाते भी रहना है। मेरे ये करेले करेले अचार की अगर recipe आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरी recipe को। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी ये वाली recipe कैसी लगी। देखिए इधर मेरे करेले बिल्कुल पक के तैयार हो गए, आपको कलर भी दिख रहा होगा एकदम चेंज हो चुका है। अब मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखाती हूँ। इस तरीके से देखिए कलर चेंज हो गया, मसाला भी अच्छे भुन गया है। तो अब निकाल लेंगे हम इनको अलग बर्तन में। अचारी karela बिल्कुल तैयार है। आप रोटी के साथ, दाल के साथ, चावल के साथ जैसे भी खाना चाहो खाते रहो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।